नमस्कार दोस्तों, मेरे best LIC plan YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बीमा कंपनी के ग्राहकों के लिए एक खुशखबरी लेकर आया हूं, तो आइए ज्यादा समय न लेते हुए इस खुशखबरी को जानते हैं। मित्रों, भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण इरडा ने जीवन बीमा पॉलिसी धारकों को प्रीमियम भुगतान करने के लिए अब 30 दिन का अतिरिक्त समय दिया है। इस समय देश भर में कोरोना संक्रमण के कारण पूरे देश में लॉकडाउन चल रहा है, जिसके कारण सभी सरकारी संस्थानों के साथ-साथ बीमा कंपनियों के ऑफिस भी बंद पड़े हैं। हालांकि अभी भी ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा इन बीमा कंपनियों की तरफ से उपलब्ध है और लोग अपनी ऑनलाइन इंश्योरेंस की पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन लॉकडाउन की वजह से कुछ लोगों के पास धन का अभाव हो सकता है, इसलिए ऐसे में बीमा धारक जिनके नवीनीकरण की तारीख मार्च और अप्रैल में पड़ती है, वे उन्हें प्रीमियम भुगतान के लिए 30 दिन का अतिरिक्त समय दे दिया गया है। हालांकि यहां आपको बताना चाहूंगा कि बीमा कंपनियां पहले से ही 30 दिन का ग्रेस पीरियड देती हैं। इस प्रकार से टोटल ग्रेस पीरियड बढ़कर 2 महीने के लगभग हो जाएगा, जिससे ग्राहकों को काफी राहत मिलेगी। और यहां आपको बताना चाहूंगा कि इस ग्रेस पीरियड में किसी प्रकार की कोई लेट फीस नहीं लगेगी, लेकिन फिर भी यदि कोई बीमा धारक यदि अपना प्रीमियम इस पीरियड में जमा करवाकर निश्चिंत होना चाहता है तो वह ऑनलाइन कंपनी की वेबसाइट पर जाकर या पेटीएम या गूगल पे आदि माध्यमों से अपना प्रीमियम पे करके अपनी पॉलिसी का नवीनीकरण करवा सकता है। भारतीय जीवन बीमा निगम ने यह सुविधा दी है अपने ग्राहकों को। यहाँ पर उल्लेखनीय है कि जिन लोगों ने लोन लिया हुआ है किसी भी प्रकार का, तो उनकी जो किस्त बैंक से ऑटोमेटिकली कटती है उन्हें 3 महीने की रिलैक्सेशन की बात सरकार के द्वारा कही गई है, लेकिन इसके लिए ग्राहकों को खुद से बैंक को इन्फॉर्म करना होगा कि उनकी किस्त ना काटी जाए। हालांकि बैंक 3 महीने के लिए इसे एक्सटेंड तो कर देंगे, लेकिन इसके लिए बाद में वह 3 महीने का इंटरेस्ट भी ले सकते हैं। इसलिए मेरी सलाह है कि जो लोग सामर्थ्य हैं और अपने लोन की ईएमआई भर सकते हैं, उन्हें भी इसे जमा करवाकर निश्चिंत हो जाना चाहिए। इसी प्रकार से मुझे उम्मीद है कि जिनकी इंश्योरेंस की किस्त बैंक से हर महीने कटती है ऑटोमेटिकली, वह पहले की तरह ही ऑटोमेटिक यदि ग्राहक चाहते हैं तो कट जाएगी। यहाँ पर आपको यह भी बताना चाहूँगा कि इरडा ने स्वास्थ्य बीमा पॉलिसियों और थर्ड पार्टी मोटर वाहन बीमा के नवीनीकरण के लिए प्रीमियम का भुगतान करने के लिए पहले ही अतिरिक्त समय दे चुका है। इसी जानकारी के साथ मित्रों इस वीडियो में इस, इतना ही। और इस लॉकडाउन में आप सब घर पर ही रहें, सेफ रहें और इस महामारी से लड़ने में देश का योगदान करें। इसी के साथ धन्यवाद, जय हिंद।